हेलो स्टुदेंट्स वेलकम तो मैं चैनल दिस इस रोशन सर्मैक्स 14.3 एक्सराइस 14.3 के अंदर देखिये अब इन कोस्टिन को आप क्या करना है हम दो मिधड के कोश्टिन करें एक तो था हमारा अर्थमेटिक मीन दूसरा है हमारे पास मॉड अब हम सॉल्फ करें सो तो तीसरा है यह तीसरा क्या है मीडियन है तो मीडियन के लिए आपको क्या करना पड़ेगा जिस तरह मॉड के अंदर दो बाक्स लिए तो मीडियन के अंदर तीन बाक्स आपको लेना पड़ेगा तीन बाक्स किस तरह के यहां पर दे दिया है मंतली कंजमिशन और नंबर पहले वाला box और दूसरे वाला box as it is लेंगे question के अंदर जो दिया वही आप ले लेंगे तीसरे box में क्या करना पड़ेगा आपको cumulative frequency ले लेना पड़ेगा first box यहाँ पर second box में question के अंदर 5, 13, 20, 14, 8, 4 यह दे दिया अब इसको आप cumulative frequency लेना है तो cumulative frequency के लिए हम क्या करेंगे सबसे पहले यह 4 as it is लिखिए 4 के अंदर 5 add कीजिए हो जाएगा 9, 9 के अंदर फिर दुबारा से 13 add कीजिए 22, 22 में दुबारा 20 add कीजिए हो जाएगा 42, 42 में 14 add कीजिए 56, 56 में 8 add कीजिए 64, 64 में 8, 4 add कीजिए 68, यह 68 तो यहाँ पर भी n is equal total 68 ही हो जाएगा इस तरह आप solve कर लिए अब इसके बाद जिस तरह हम mod के अंदर सबसे बड़ा नंबर लिए उसी तरह इसके अंदर भी सबसे बड़ा नंबर जो है वो लेंगे, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है इसके अंदर में उसी तरह दे इससे एक नंबर उपर वाले को इसको कहा दे देंगे, cfa दे दे देंगे, जो भी बड़ा नंबर हता उसके बाज़ा के उपर वाले को cf, l उसी तरह दे दे देगे यहाँ पर, जिस तरह हम mod के अंदर दे रहे थे, यह लिख ली है, अब इसके बाद के अंदर, cf कोशन के अंदर आगया हमको 22, उसी तरह h is equal to, कोशन के अंदर आप लोग चेक करेंगे, तो h आपका हो जाएगा, class length जो हरे, आपको 20 हो जाएगे, यहाँ पर देखेंगे, आप class length 20 हो जाएगा, उसी तरह आप n ले लेना है, n 68 है, इसको half कर लेगे, n by 2 कर ले is equal to, क्या हो जाएगा, 34 हो जाएगा, यह हम सब, यह पूरे values लिख लेने के बाद, अब यहाँ पर क्या करेंगे, mod median का formula लिखेंगे, median is equal to, l plus, हम formula लिखेंगे, क्या था, l plus n by 2, minus cf by f into h, यह आपका median का formula है, इस तरह हम formula लिख लिख लिए, अब दुबारे formula के अंदर क्या करेंगे, अगले step में, substituting in formula करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे, substituting in formula, substitute कीजिए, l हमको मालूम है, 125, n by 2 हम आलरडी कर लिए, 34, cf भी आगया हमको 22, f भी आगया 20, हज भी है 20, अगले step के लिए 125, plus 34 में से अगर आप minus करेंगे, किसको minus करेंगे, 22 को, 22 को अगर minus करेंगे, तो कितना आजाएगा, आपका answer, 34 माइनस 22 कितना हो गया, 12, by 20, into 20, 20, 20, 20, equal है, cancel कर देंगे, बज जाएगा 125, plus यहाँ से 20, देरफोर यह दोनों को आइड करेंगे, आपको आजाएगा 137, यह आपका mode हो गया, इस तरह मीडियन हो गया, इस तरह मीडियन का आशने से आप find out कर सकते हैं, अगर explanation अच्छा लगा हो तो, वीडियो को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, और साथ ही बिल आइकन को दबाना न भूलिए, ताके नए आने वाले वीडियो आप तक जल्दी पहुंचें,